अस्सलाम वालेकुम। आज की रेसिपी है जनाब हमारी dahichicken की। एक बहुत ही आसान और बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। जी, dahichicken बनाने के लिए हमें चिकन चाहिए। चिकन में हम डालेंगे नमक, मिर्च, हल्दी, पिसा हुआ धनिया और उसके बाद लहसुन पाउडर, अदरक पाउडर। अगर आपके पास खुश्क पुदीना है तो आप वो डाल लें, गरम मसाला पाउडर, अजवाइन, टमाटर का पाउडर और अगर टमाटर आपके पास नहीं है तो आप ताज़ा टमाटर की प्योरी बना के डाल दें। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दही। ये सब चीज़ें इकट्ठी हमने एक ही दफ़ा लेनी है। उसके बाद आप एक मीडियम साइज़ का प्याज लें और उसको बारीक ग्राइंड कर लें थोड़े से पानी में। उसके बाद हमने वो पानी भी इसमें शामिल कर देना है और तमाम चीज़ों को हमने इकट्ठा अच्छी तरह से इनको मिला देना है ताकि तमाम चीज़ें जो हैं वो चिकन के साथ बहुत अच्छे तरीके से मैरिनेट हो जाएं। दस मिनट के लिए या पंद्रह मिनट के लिए सिर्फ आप इसको मैरिनेशन के लिए रखें और उसके बाद अब हम चलते हैं अपने अगले स्टेप की तरफ। जी, ऑयल ले लें और ऑयल में ठंडा ही अभी होगा तो आप इसमें इसको डाल दें, क्योंकि अगर गर्म ऑयल में डालेंगे तो दही की वजह से छींटे ना उड़ें जो कि आपके हाथ और चेहरे पे पड़ सकते हैं। तो अब इसको थोड़ा सा ऑयल के साथ मिलाएं और मिलाने के बाद इसको कवर करके रख देंगे। ये एक ऐसी रेसिपी है कि आपको बार बार उठ के कोई मसाला नहीं डालना पड़ेगा, बार बार चेक नहीं करना पड़ेगा। मीडियम से थोड़ी कम आंच पे इसको रखेंगे और अब देखें कि दही ने सारा अपना पानी भी निकाल दिया और अभी हम इसको दोबारा रखेंगे यहाँ तक कि मसाला अच्छी तरह से भुन जाए और ऑयल छोड़ दे। लीजिए जनाब, हमारा dahichicken हो गया है बिल्कुल तैयार और अब इसको गार्निश करें और मज़े से खाएं।